हाँ जी, मकर संक्रांति आ गई है और मकर संक्रांति पे तिल और गुड़ के लड्डू ज़रूर बनाए जाते हैं, क्योंकि मकर संक्रांति पे तिल का महत्व अधिक होता है। ये हमने तीन कप तिली ली है और उसे रोस्ट कर लिया है। रोस्ट करने के बाद पीस लिया है। ऐसे ही हमने एक कप मूंगफली लेके उसे भी रोस्ट करके पीस लिया है। फिर हमने एक कढ़ाई ली है और उसमें दो टेबल स्पून देसी घी डाल के तीन कप गुड़ को कूट के इसमें डाल दिया है और फिर गुड़ को मेल्ट करेंगे। गुड़ मेल्ट करते समय गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो कर देंगे। हम इस गुड़ को लो फ्लेम पे पकाएँगे। जब तक हमारा गुड़ मेल्ट हो रहा है तब तक हम एक कप गिरी कटी हुई लेके पैन में रोस्ट कर लेते हैं और इस तरीके से ये रोस्ट हो जाएगी। फिर इसे ठंडा होने के लिए रख देते हैं। अब हमारा गुड़ इस तरीके से मेल्ट हो रहा है और इसे हाई फ्लेम पे नहीं करना है, लो फ्लेम पे ही पकाना है। अब हम एक बाउल में थोड़ा सा पानी लेके इसकी कंसिस्टेंसी चेक करेंगे। हम थोड़ा सा गुड़ लेके उस बाउल में जो पानी है उसमें डाल देंगे और डालने के बाद उसकी कंसिस्टेंसी इस प्रकार से होनी चाहिए जिस प्रकार से मैं आपको बता रही हूँ, इस प्रकार से। अब हम इस गुड़ को चलाते हुए गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे और फिर इसमें पिसी हुई मूंगफली और पिसी हुई तिल को डाल देंगे और इसे अच्छे से गुड़ को मिक्स कर देंगे इसमें। जब तक मैं इसे मिक्स कर रही हूँ तब तक आप में से जिस किसी ने भी मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से जल्द कर लीजिए, जिससे कि मेरी जो भी नई वीडियोस आएंगी उनकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास आ जाएगी और आप उस वीडियोस को देख सकते हैं। और ज़्यादा से ज़्यादा मेरी वीडियोस को शेयर कीजिए। और यूट्यूब के अलावा आप इंस्टाग्राम और फेसबुक पे मेरी वीडियो देख रहे हैं तो उन्हें ज़्यादा से ज़्यादा फॉलो कीजिए और शेयर कीजिए, अच्छे अच्छे कमेंट्स कीजिए। और ये मैंने अब सात से आठ इलायचियों की बीज को निकाल कर कूट कर इसमें डाल दिया है और जो गोला हमने रोस्ट किया था वो डाल दिया। और जो भी आपके पास ड्राई फ्रूट अवेलेबल हो उन्हें आप डाल सकते हैं। आप इसमें अपनी इच्छा के अनुसार जितने भी ड्राई फ्रूट्स डालना चाहें वो डाल सकते हैं इसमें। और फिर इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। मिक्स करने के बाद एक बार हम हाथ पे थोड़ा सा घी लगा लेंगे और फिर ये लड्डू का बेस मिक्स हो जाने के बाद थोड़ा सा लेके हाथ पे और फिर एक लड्डू बांधेंगे और हाथों से प्रेस करते जाएंगे। जब तक इसमें एक शाइन नहीं आ जाए तब तक हम प्रेस करते रहेंगे लड्डू को इस तरीके से। अब देखिए, अब इसमें एक नई शाइन सी आ जाएगी लड्डू में, तो हमारा लड्डू अब बन चुका है।
अब ऐसे ही हम सारे लड्डू बांध लेंगे और फिर ठाकुर जी को भोग लगाएंगे, मंदिर में भोग लगाएंगे और सभी में ये लड्डू बांटेंगे। और आप खाइए और दूसरों को भी खिलाइए और मकर संक्रांति पर इन लड्डुओं का आनंद लीजिए। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो ज़्यादा से ज़्यादा मेरी वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए। मैं फिर से आऊँगी नई वीडियो के साथ ritukikitchen में। Good bye.